प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का। हम लोग पढ़ रहे हैं B S C 1st year की थर्मोडायनेमिक्स और आप सभी की रिक्वायरमेंट पर या यूँ कहिए कि डिमांड पर हम थर्मोडायनेमिक्स का सेकंड पार्ट आज शुरू करने जा रहे हैं। आज बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल हम करेंगे जो आपके यूनिवर्सिटी एग्जाम के साथ साथ आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आगे चल के जो आप टेस्ट देंगे उसमें भी बड़ी हेल्प करेगा। चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा टॉपिक। आज का टॉपिक है Joule's Thomson effect. Joule's Thomson effect. प्यारे बच्चों, सबसे पहले हम देखेंगे कि joule thomson effect क्या होता है और फिर जूल्स थॉम्सन इस एक्सपेरिमेंट को पूरा स्टडी करेंगे, इसके प्रोसीजर, ऑब्जर्वेशंस, थ्योरी और फिर कंक्लूजन। ये ज़रूर थोड़ा सा लेंदी रहने वाला है आज का, लेकिन आपका एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है यहाँ तैयार हो जाएगा। आप तैयार हो जाइए अपने नोट्स बनाने के लिए। अगर आपको हैंड रिटन नोट्स चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी मिल जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं पहले कि joule thomson effect क्या है। प्यारे बच्चों देखिए, बहुत ही महीन Porous Plug, बहुत ही सुराख होते हैं जिनमें से बहुत पतले पतले महीन सुराख। अगर हम इसके दोनों तरफ प्रेशर डिफरेंस ज़्यादा रखें और फिर जो गैस पास करें किससे, Porous Plug से हम गैस को पास करेंगे तो टेम्परेचर में अंतर आ जाता है, डिफरेंस आ जाता है। यहाँ कुछ टेम्परेचर होता है, यहाँ कुछ टेम्परेचर होता है, लेकिन ये सब कुछ अंडर एडियाबैटिक कंडीशंस होना चाहिए कि ना हीट बाहर से अंदर और ना अंदर से बाहर जानी चाहिए, यानी कि कंडीशंस कैसी होनी चाहिए एडियाबैटिक। ये सिस्टम जो है कंप्लीटली थर्मल आइसोलेटेड होना चाहिए। ऐसी कंडीशंस में टेम्परेचर में डिफरेंस आ जाता है। इसी इफेक्ट को हम कहते हैं joule thomson effect, यानी कि आप ये लिखेंगे the change in temperature of gas on passing through porous plug. ये कंडीशन लिखनी जरूरी है, under adiabatic conditions is called Joule's Thomson effect. Joule's Thomson effect. प्यारे बच्चे, मैंने पहले बता दिया कि दोनों तरफ जो प्रेशर डिफरेंस है वो लार्ज होना चाहिए। The pressure difference, pressure difference on both sides या pressure both sides of porous plug must be large. तो प्यारे बच्चों, आपको समझ में आ गया कि Joule's Thomson effect क्या होता है। चलिए अब हम उस एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म कर लेते हैं जिस पर आपके एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जिससे ये कंसेप्ट भी क्लियर हो जाएगा कि जब हम Porous Plug से पहले गैस को पास करते हैं तो कुछ गैसेज होती हैं जिनमें टेम्परेचर डिक्रीज हो जाता है, यानी कूलिंग इफेक्ट होता है। कुछ गैसेस के केस में जो है हीटिंग इफेक्ट होता है और किसी में कुछ भी नहीं होता। ये क्यों होता है, किन कंडीशंस में होता है, इस पूरे एक्सपेरिमेंट को करने से हमें वो सब कुछ पता चल जाएगा। Porous Plug Experiment. और प्यारे बच्चों, आप जानते हैं किसी भी एक्सपेरिमेंट में जो मेन चीज़ होती है उन सभी को आज हम अभी डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले देखते हैं इसमें अपरेटस क्या-क्या होते हैं, यानी कि इस एक्सपेरिमेंटल सेटअप में हम क्या यूज करने वाले हैं। ये देखिए, मेरे साथ-साथ आप डायग्राम ज़रूर बनाते चाहिए, इससे आपका जो नोट्स हैं वो तैयार हो जाएंगे। ये देखिए, ये वेसल है, इसमें एक पिस्टन है यहाँ पर मेरे, ये देखिए यहाँ अब हम एक स्पाइरल ट्यूब है, ये स्पाइरल ट्यूब ये एक कंप्रेसर के साथ यहाँ जुड़ी हुई है, यहाँ ये कंप्रेसर है और इसमें ये पिस्टन है, इसमें गैस भरी हुई है, ये देखिए। और यहाँ पर ये स्पाइरल ट्यूब है, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। यहाँ ये इंसुलेटिंग मटेरियल है, यहाँ वुडन ब्लॉक है, क्योंकि हमें ये पूरा प्रोसेस जो है ये वुडन ब्लॉक है और यहाँ पर ये इंसुलेटिंग मटेरियल है ताकि इस पूरे सिस्टम को हम थर्मली इंसुलेट कर सकें। इंसुलेटिंग मटेरियल और यहाँ पर ये, ये Porous Plug है, आप इसको कॉटन वूल कह सकते हैं, बहुत ही माहीन, इसमें एक तरह से सुराख होते हैं। Porous Plug है ये, Porous Plug कॉटन वूल के रूप में। और यहाँ पर, अ, इनिशियल प्रेशर मापने के लिए ये देखिए, ये एक प्रेशर गेज भी हमने यहाँ लगाया हुआ है। This is the pressure gauge. जो भी इसमें यूज कर रहे हैं वो देखिए। और Porous Plug से पहले गैस का टेम्परेचर मेजर करने के लिए हम ये एक थर्मामीटर लगा रहे हैं। This is thermometer, platinum resistance, resistance thermometer, इसको हम टी वन कह देते हैं। ये देखिए, which measure the temperature before passing the gas through this porous plug. और गैस से पास होने के बाद भी हमें टेम्परेचर मेजर करना है, वो हम ये भी एक प्लेटिनम रेजिस्टेंस थर्मामीटर है टी टू, इससे हम पा-, अ, करते हैं। और बिफोर जो टे-, अ, गैस का टेम्परेचर कांस्टेंट मेंटेन रहे, इसके लिए इस पूरे सिस्टम को एक वाटर बाथ में इंसर्ट किया जाता है। ये स्पाइरल ट्यूब वगैरह, ये सारी चीज़ें, ये देखिए। तो प्यारे बच्चों, इस तरह से आपने देख लिया कि जो एक्सपेरिमेंटल सेटअप है उसमें क्या-क्या है। There is a, you can say a compressor, this is the compressor and this is the spiral tube which is inserted in the water into to ensure the constant temperature here, and this is the porous plug which is made up of the cotton wool, and this is the insulating materials to ensure the adiabatic conditions, and this is the platinum resistance thermometer T1 which measures the temperature before passing the gas through porous plug, and T2 is again the platinum resistance thermometer which measures the temperature after passing, uh, passing the gas through porous plug. तो प्यारे बच्चों, ये हमारा Porous Plug Experiment में जो एक्सपेरिमेंटल सेटअप है जिसे हमें यूज करना है वो है। चलिए अब हम देखते हैं कि इसका क्या प्रोसीजर है और ऑब्जर्वेशंस क्या-क्या हैं। प्रोसीजर एंड ऑब्जर्वेशंस। तो प्यारे बच्चों, मेरे साथ साथ आप लिखते रहिए जो मैं बोल रहा हूँ, जो कुछ इसमें हो रहा है वो देखिए क्या है। हम शुरुआत कहाँ से करेंगे? The gas is highly compressed through this compressor into this spiral tube and This platinum resistance thermometer measure the temperature of the gas before passing through this, uh, porous plug, and this, uh, pressure gauge measure the pressure of this gas before passing through this pressure, uh, porous plug. The temperature of, uh, this, uh, gas, uh, kept constant by, uh, inserting this, uh, spiral tube into the water. Highly compressed gas then passes through this, these porous plug, which are made up of cotton wools, and the temperature of the gas after adiabatic, uh, throttling, uh, process is measured with the help of this platinum resistance thermometer T2. Joules and Thomson repeated this experiment by taking the number of gases and, uh, observed that Joules and Thomson are repeated the experiment with large number of number of gases and observed that, देखिए उन्होंने जो at sufficiently low temperature, यानी कि जब टेम्परेचर बहुत ही कम होता है तो क्या होता है कि ज़्यादातर जो गैसेज हैं या यूँ कहें सभी गैसेज जो हैं कूलिंग इफेक्ट शो करती हैं, यानी कि जो फाइनल टेम्परेचर होता है वो इनिशियल टेम्परेचर से कम होता है। All gases shows cooling effect, that is final temperature remains lesser than the initial temperature. Cooling का मतलब यही होता है कि जो यहाँ टेम्परेचर होगा वो कम रहता है, remain lesser than initial temperature. तो ये इन्होंने ऑब्जर्व किया कि ज़्यादातर गैसेज जो है काफ़ी लो टेम्परेचर पर कूलिंग इफेक्ट शो करती हैं। At ordinary टेम्परेचर। अब हम रूम टेम्परेचर की बात कर रहे हैं, ऑर्डिनरी टेम्परेचर की बात, यानी कि पहले हम क्या लिख रहे हैं, जो जूल्स और थॉम्सन ने इस एक्सपेरिमेंट को करके जो ऑब्जर्वेशंस प्राप्त की थी वो क्या थी, इन पॉइंट्स को लिख लेते हैं, फिर इन्हीं को एक्सप्लेन करेंगे थ्योरी को डिस्कस करके। तो देखिए, एट ऑर्डिनरी टेम्परेचर जो ज़्यादातर गैसेज, यानी आप यही कहेंगे कि most of the gases, most of gases shows cooling effect, मतलब ज़्यादातर लो टेम्परेचर पर तो जब टेम्परेचर लो होता है तो सारी ही गैसेज जो है वो कूलिंग इफेक्ट शो करती हैं, बट ऑर्डिनरी टेम्परेचर पर ज़्यादातर गैसेज जो है कूलिंग इफेक्ट शो करती हैं, जैसे रूम टेम्परेचर पर। लेकिन अगर हम एग्जांपल लें हाइड्रोजन एंड हीलियम गैसेज का, गैसेज ऑर्डिनरी टेम्परेचर पर शोज हीटिंग इफेक्ट, ये हीटिंग इफेक्ट शो करती हैं प्यारे बच्चों। क्यों करती हैं इसका रीजन हम बाद में जब थ्योरी डिस्कस करेंगे तब बताएंगे। थर्ड पॉइंट देखिए प्यारे बच्चों कि हम ये देख रहे हैं कि जैसे ही गैसेज इस Porous Plug से पास होती हैं तो उसका टेम्परेचर डिक्रीज हो जाता है, फॉल हो। ये जो फॉल इन टेम्परेचर है ये प्रेशर डिफरेंस पर भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। जितना ज़्यादा प्रेशर डिफरेंस होता है उतना ही फॉल इन टेम्परेचर भी ज़्यादा होता है इस Porous Plug के दोनों तरफ। यानी कि नेक्स्ट जो पॉइंट आप लिखने वाले हैं वो ये है कि the fall in temperature is directly proportional to, ये सारे पॉइंट्स आपको लिखने हैं जो ऑब्जर्वेशंस के हैं, directly proportional proportional to the pressure difference, pressure difference on both sides of porous plug। ये देखिए Porous Plug के दोनों तरफ। चलिए, ये तो जितना ज़्यादा आप प्रेशर डिफरेंस करते जाएंगे जो फॉल इन टेम्परेचर वो भी ज़्यादा हो जाएगा। चलिए एक और बात देख लेते हैं। हम मान लेते हैं दोनों तरफ जो प्रेशर डिफरेंस है Porous Plug के वो वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, यानी कि वो फिक्स है, इस डिफरेंस को हमने फिक्स कर दिया। अब क्या है, जैसे जैसे हम इनिशियल टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो जो फॉल इन टेम्परेचर है वो जो फाइनल टेम्परेचर है वो डिक्रीज करता है। इन टेम्परेचर का जो डिफरेंस है दोनों तरफ वो धीरे धीरे कम होना शुरू हो जाता है जब हम इस इनिशियल टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं। तो जैसे यहाँ पर जो टेम्परेचर है और यहाँ पर टेम्परेचर, इन दोनों का जो डिफरेंस है वो इनिशियल टेम्परेचर इंक्रीज करने से ये डिफरेंस घटता चला जाता है और किसी पर्टिकुलर टेम्परेचर पर ये जीरो हो जाता है। जीरो का मतलब जितना इनिशियल टेम्परेचर होता है उतना ही फाइनल होता है और उस टेम्परेचर को हम टेम्परेचर ऑफ इन्वर्जन कहते हैं। इसके बाद भी अगर आप इनिशियल टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं तो फिर यहाँ पर फाइनल टेम्परेचर में बढ़ना शुरू हो जाए, यानी कि कूलिंग की बजाय हीटिंग इफेक्ट शुरू हो जाता है। For one atmosphere difference in pressure, इस बार हमने प्रेशर डिफरेंस को कांस्टेंट कर दिया है one atmosphere difference in pressure on both sides of porous plug, the fall in temperature, यानी कि इनिशियल टेम्परेचर के जब फाइनल टेम्परेचर कम हो जाता है तो इसे कहते हैं फॉल इन टेम्परेचर। आप यही लिखेंगे दी फॉल इन टेम्परेचर, मेरे साथ साथ नोट्स जरूर बनाते रहें, डिक्रीजेस मतलब ये कम होना शुरू हो जाएगा जो डिफरेंस है, with increase of increase of initial temperature. Initial temperature मतलब ये वाला टेम्परेचर बढ़ाने से जो फाइनल टेम्परेचर है वो कम हो रहा था, लेकिन ये जो डिफरेंस है ना टेम्परेचर, जिसे हम फॉल इन टेम्परेचर है, ये कम होना शुरू हो जाता है जब जब जैसे जैसे हम इनिशियल टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं, और किसी पर्टिकुलर इनिशियल टेम्परेचर पर ये जीरो हो जाता है and becomes zero at particular temperature, particular temperature, यानी कि इनिशियल और फाइनल टेम्परेचर दोनों बराबर हो जाते हैं। This temperature is called, temperature is called, इस टेम्परेचर को हम क्या कहते हैं, temperature of inversion, temperature of inversion. प्यारे बच्चों, अब फिर से भी अगर हम temperature of inversion, initial temperature को टेम्परेचर ऑफ इन्वर्जन से ज़्यादा करते हैं, बढ़ाते हैं, तो फिर अब फॉल इन टेम्परेचर नहीं होगा, अब ये फाइनल टेम्परेचर इनिशियल टेम्परेचर से ज़्यादा होगा, यानी कि अब हीटिंग इफेक्ट शुरू हो जाएगा। यानी कि वही बात मैं यहाँ लिख रहा हूँ, इनिशियल टेम्परेचर फर्दर इंक्रीजेज, यानी कि टेम्परेचर ऑफ इन्वर्जन से भी हम अगर हम ज़्यादा करते हैं, further increases, then final temperature increases, final temperature बढ़ने लगता है और जिसे हम क्या कहते हैं, हीटिंग इफेक्ट। इसे हम हीटिंग इफेक्ट के नाम से जानते हैं। ये देखिए, अब ये पॉइंट हो गई। अब एक और पॉइंट, अब हमें यहां पर क्लियर हो गया है कि अगर इनिशियल टेम्परेचर हमारा टेम्परेचर ऑफ इन्वर्जन से कम है तो फिर कूलिंग इफेक्ट होगा। अगर हमारा इनिशियल टेम्परेचर जो है वो टेम्परेचर ऑफ इन्वर्जन से ज़्यादा है तो फिर हीटिंग इफेक्ट होगा। अगर initial temperature temperature of inversion के बराबर है तो फिर ए, कोई चेंज नहीं होगा और उस टेम्परेचर को आप जानते हैं कि जहां पर Joule's Thomson effect की वैल्यू जो है जीरो हो जाती है। Of inversion, at temperature of inversion the value of Joule's Thomson effect is zero. हम इनिशियल टेम्परेचर को T1 से लिखते हैं, वही बात है कि if T1 is less than temperature of inversion, ये टेम्परेचर ऑफ इन्वर्जन है जहां पर Joule's Thomson effect की वैल्यू जीरो रहती है वो, तो क्या होता है, कौन सा इफेक्ट होता है, कूलिंग इफेक्ट, कूलिंग इफेक्ट होता है। ये हमारी बात समझ में आई कि अगर initial temperature temperature of inversion से कम है तो फाइनल टेम्परेचर डिक्रीज करेगा, कम हो जाएगा। लेकिन ये देखिए, if initial temperature is equal to temperature of inversion then neither cooling nor heating, then no change in temperature, यहां टेम्परेचर में कोई चेंज नहीं होगा या Joule's Thomson effect की जो वैल्यू है वो जीरो रहेगी। लेकिन initial temperature is greater than temperature of inversion से ज्यादा होता है तो फिर हीटिंग इफेक्ट होगा। ये ऑब्जर्वेशंस हैं। जैसा कि आप देखते हैं कि मैं अभी बात कहूँ आपसे कि फॉर हाइड्रोजन जो है, जो हमारा टेम्परेचर ऑफ इन्वर्जन है वो माइनस एटी डिग्री सेल्सियस है और हीलियम के लिए यही जो टेम्परेचर ऑफ इन्वर्जन है ये माइनस टू फिफ्टी एट डिग्री सेल्सियस है। आप देखिए कि ये जो है रूम टेम्परेचर पर या ऑर्डिनरी टेम्परेचर से इसकी वैल्यू काफ़ी नीचे है, काफ़ी कम है, तो रूम टेम्परेचर इससे ज़्यादा हो गया ना, इसलिए ये जो ऑर्डिनरी टेम्परेचर पर या रूम टेम्परेचर पर ये दोनों ही गैसेज क्या शो कर रही हैं, हीटिंग इफेक्ट शो कर रही हैं, क्योंकि जो इनिशियल टेम्परेचर ही है वो इनके टेम्परेचर ऑफ इन्वर्जन से ज़्यादा है। That is why these two gases hydrogen and helium shows heating effect, बल्कि बाकी जितनी भी हैं उनका temperature of inversion room temperature से ज़्यादा होता है तो वो कूलिंग इफेक्ट शो करती हैं। तो प्यारे बच्चों, ये तो हुई हमारी इसकी ऑब्जर्वेशंस हुई। अब हम theory of Joule's Thomson effect को स्टडी करते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, मैं पहले ही आपको बता रहा हूँ। हर पॉइंट को धीरे धीरे पढ़िए, नोट्स बनाते हुए पढ़िए, समझ करके पढ़िए। अगर आपको आर्टिकल तैयार करना है तो फिर आपको हर स्टेप क्लियर होता है। जहां कहीं भी आपको डाउट नजर आता है तो आप कमेंट्स करेंगे और साथ में हमें जो है नोट्स की भी आप हेल्प ले सकते हैं कि हो सकता है कोई चीज़ आप लिखने में छूट गया है, नहीं लिख पाए हैं, तो जो हैंड रिटन नोट्स फॉर्म है डिस्क्रिप्शन में उसके लिंक से डाउनलोड भी कर सकते हैं। चलिए देखते हैं theory of Joule's Thomson effect. Theory theory of Joule's Thomson effect या Porous Plug Experiment जो हम कर रहे हैं, इसकी थ्योरी क्या है वो देख लीजिए। प्यारे बच्चों, हम यहाँ पर वो लेके चलते हैं। हम दो सिलेंडर ले रहे हैं यहाँ पर। यहाँ हम एक पिस्टन लगा देते हैं। ये देखिए, ये एक पिस्टन है हमारे पास। ये एक यहाँ पोर्स प्लग है, एक कॉटन वूल लगाई हुई है, पोर्स प्लग है, इसको हम पोर्स प्लग कह देते हैं। और यहाँ पर ये सिलेंडर ए है, यहाँ पर ये हमारा दूसरा, इसको हम बी सिलेंडर कह देते हैं। इसमें भी गैस है, गैस हम सिलेंडर ए में पहले भर रहे हैं और ये इस पिस्टन को हम सी कह देते हैं और इस पिस्टन को डी कह देते हैं। तो ये देख लीजिए आप यहाँ पर, और ये बीच में आप जो देख रहे हैं ये पोर्स प्लग है। तो हम सबसे पहले सिलेंडर ए में गैस कंसीडर कर लेते हैं। Consider one mole gas in cylinder, cylinder A. A cylinder में गैस हमने ले ली। और ये देखिए यहां पर ये पॉइंट भी हम लिख देते हैं कि let P1, V1 and T1 are the pressure, volume and temperature of gas in cylinder A, और you can say before passing through this porous plug. Pressure initial भी कह सकते हैं, pressure, volume and temperature of gas in cylinder, in cylinder A respectively, और you can say before passing through the porous plug, इस पोर्स प्लग से पास होने से पहले ये है। अब जब गैस सिलेंडर बी में चली जाती है तो उस समय प्रेशर कितना होता है वो भी देख लेते हैं। P2, V2 and T2 are the वही pressure, volume and temperature of gas in cylinder B.
in cylinder B, और you can say after passing through the porous plug, after passing through, देखते रहिए आप, पासिंग थ्रू पोर्स प्लग। अब प्यारे बच्चों ये देखिए कि मान लो जब हम इस सिलेंडर को प्रेस करते हैं तो इस गैस के ऊपर वर्क डन होता है, work done on the gas by piston C. जब हम पिस्टन को, अ, अंदर की तरफ प्रेस करेंगे क्यों, तो इस गैस पर कितना वर्क डन होता है वो देख लीजिए, क्योंकि उस समय प्रेशर, अ, पी वन होता है, वॉल्यूम we one होता है, तो वर्क डन कितना होगा, आप वही बात लिख रहे हैं, वर्क डन ऑन गैस, ये गैस पर होता है by piston C. Piston C ने गैस पर कितना वर्क किया वो हो गया पी वन we one. और जैसे ही ये गैस इस पोर्स प्लग से पास होगी तो ये गैस फिर पिस्टन डी पर फोर्स लगाएगी, वर्क करेगी। तो यहां पर, यहां तो हमने वर्क किया था, पिस्टन सी ने गैस पर वर्क किया था, लेकिन यहां ये गैस जो है ये इस पिस्टन पर वर्क कर रही है। तो work done by the gas on the piston D कितना हो जाएगा, work done by gas on piston D, ये हो जाएगा पी टू we to. तो फिर इतना गैस पर वर्क किया, गैस ने इतना वर्क कर दिया, तो गैस के द्वारा नेट वर्क डन कितना हुआ, net work done by gas. और प्यारे बच्चों ये देखिए आप समझ गए होंगे, P two V two minus P one V one, इसको हम इक्वेशन 1 कह देते हैं। अब देखिए हम पहले ही कह रहे हैं कि ये पूरा का पूरा जो सिस्टम है ये एडियाबैटिक है, यानी कि टोटली थर्मली इंसुलेटेड है, बाहर से ना हीट अंदर आ रही है ना ही अंदर से हीट बाहर आ रही है, यानी कि no heat is allowed to enter और leave the system, the system is, this process is under adiabatic conditions. तो फिर ये चेंज कहां से हो रहा है? ये जो चेंज हो रहा है ये इंटरनल एनर्जी की, की कॉस्ट पर हो रहा है। Since the process is adiabatic, adiabatic, it means that no heat is allowed to enter or leave the system, and so the work is done at the cost of loss in internal energy.
तो प्यारे बच्चों मान लेते हैं कि यहाँ इंटरनल एनर्जी U1 थी और यहाँ इंटरनल एनर्जी U2 होगी, तो लॉस इन इंटरनल एनर्जी कितनी हुई? Therefore loss in internal energy, loss in internal energy ये कितना हो जाएगा प्यारे बच्चों, ये देखिए it is equal to U1 पहले थी और बाद में कितनी हो गई U2, तो इतना लॉस हो गया। लेकिन हम पहले ही कह रहे हैं कि जो वर्क डन हो रहा है वो लॉस इन इंटरनल एनर्जी के कॉस्ट पर हो रहा है, तो ये दोनों बराबर ही होंगे, यानी work done is equal to work done is equal to loss in internal energy. और प्यारे बच्चों अगर ऐसा है तो हमें वर्क डन भी है पता है और लॉस इन इंटरनल एनर्जी पता है, यानी कि वर्क डन कितना है P two V two minus P one V one and it is equal to U one minus U two. इसको थोड़ा रीअरेंज कर लीजिए यहाँ पर, ये देखिए पी टू वी टू है, यहाँ पर मैं you to को इधर ले आता हूँ, U two it is equal to U one इधर है ही और ये P one V one right side में लेके जाते हैं तो पी वन वी वन ये हो गया है। तो प्यारे बच्चों ये देखिए you one क्या है, इंटरनल एनर्जी सिलेंडर ए में, और पी वन वी वन इसी का प्रेशर और वॉल्यूम है। तो इसका मतलब हुआ है कि जितना ए में है इन दोनों का सम, इंटरनल एनर्जी और प्रेशर वॉल्यूम का प्रोडक्ट जो है उतना ही हमारा सिलेंडर बी में है, यानी इन दोनों का जो सम आ रहा है वो कांस्टेंट है। और आप जानते हैं ना प्यारे बच्चों कि U plus P into V किसी भी गैस की ये एंथैल्पी H के बराबर होता है, एंथैल्पी के बराबर होता है, यानी कि, और ये क्या है प्यारे बच्चों, ये तो कांस्टेंट है। इसका मतलब ये हुआ कि एडियाबैटिक थ्रोटलिंग सिस्टम के दौरान जो एंथैल्पी होती है वो कांस्टेंट रहती है। ड्यूरिंग एडियाबैटिक थ्रोटलिंग प्रोसेस, ये जिस तरह से गैस एडियाबैटिक कंडीशंस के तहत Porous Plug से पास हुई है, जिसे हम एडियाबैटिक थ्रोटलिंग प्रोसेस कहते हैं, दी एंथैल्पी रिमेन्स कांस्टेंट। तो प्यारे बच्चों आपसे ये बात भी पूछी जा सकती है, ये क्वेश्चन यहाँ तक भी बना सकते हैं, एक अलग से क्वेश्चन अगर पूछना चाहें कि show that during the adiabatic throttling process the enthalpy remains constant, तो फिर आपको यहाँ तक करना होगा, ये ये क्वेश्चन आपको बनाना होगा। मैं फिर आपको बता रहा हूँ कि जब हम कोई ऐसे टाइप क्वेश्चंस करते हैं, लेंदी क्वेश्चंस करते हैं, तो उसके अंदर बहुत छोटे छोटे क्वेश्चंस बन जाते हैं जिसे एग्जाम्स में पूछा जा सकता है। जैसे मान लो आप कोई लॉन्ग जर्नी कर रहे हैं, तो बीच के जो स्टॉपेज हैं उनके बारे में भी आपसे पूछा जा सकता है, जो थोड़ा मुश्किल होता है। आदमी इनिशियल से आखिर तक तो कर लेता है, लेकिन जब बीच से क्वेश्चन पूछते हैं तो कई बार वो समझ नहीं पाता है, क्योंकि उसने उस टॉपिक को पूरा नहीं समझा हुआ होता है, पूरा रास्ता देखा हुआ नहीं होता है। तो बीच के स्टॉपेज के बारे में बात करता है या बीच, आर्टिकल के बीच से जब क्वेश्चन पूछा जाता है तो थोड़ा सा मुश्किल होता है उन बच्चों के लिए जो पूरी स्टडी, इंटेंसिव स्टडी नहीं करते, समझ करके नहीं करते हैं, बल्कि जस्ट उसको रटते हैं, मेमोराइज करते हैं, तो बीच की बातें उनके याद नहीं रह पाती हैं और वो हाई स्कोरिंग नहीं कर पाते। लेकिन हमारा उद्देश्य यही है कि चाहे बीच के क्वेश्चन पूछें, चाहे पूरा क्वेश्चन पूछें, चाहे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में हो, चाहे यूनिवर्सिटी एग्जाम में हो, एक बार जब आपने आर्टिकल तैयार कर लिया तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तो चलिए प्यारे बच्चों, अभी हम बात करते हैं इसी पूरे को। ये सारी की सारी बातें हम आइडियल गैस के लिए कर रहे थे, लेकिन अगर यही रियल गैस की बात करते हैं, प्रैक्टिकल बात करते हैं, तब हम इसको फर्दर हमें कुछ और एक्सप्लेन हम बाद बात करेंगे। ये आइडियल गैस के लिए क्या है, जहाँ हमने क्या सपोज किया था कि जो आपस में गैस मॉलिक्यूल्स के बीच में जो इंटरेक्शन होता है वो हम नेग्लेक्ट करके चलते हैं आइडियल गैस के लिए। लेकिन जब हम रियल गैस की बात करते हैं तो इनके इन गैस मॉलिक्यूल्स के बीच में इंटरेक्शन भी होता है, तो कुछ वर्क डन इस इंटरेक्शन के ओवरकम करने में लगता है, तो हम पहले उसकी बात करते हैं। यानी for real gas we use the van der Waals gas equation. हम इसको यूज करेंगे, परफेक्ट गैस इक्वेशन को यूज नहीं करेंगे। तो उससे क्या हो जाए, वो आप जानते ही है वंडरवाल गैस इक्वेशन हमारी क्या होती है, वो होती है P plus A by V square into V minus B is equal to R T. ये है, यहां पर आप देख रहे हैं जो ए और बी हैं ये कांस्टेंट है, जिन्हें हम वंडरवाल कांस्टेंट कहते हैं। ये भी लिख लीजिए यहां पर, where A and B are van der Waals gas constants. ये देखिए प्यारे बच्चों, अब हम ये जो टर्म आ रही है ये किसके लिए है, जो इंटरमोलिकुलर इंटरेक्शन होता है उसके लिए है। तो हम वही बात यहां लिखते हैं कि वो निकाल लेते हैं कि work done in overcoming The internal force of attraction, attraction ये कितना होगा प्यारे बच्चों वो देख लीजिए। इसको हम ऐसे निकालेंगे, वॉल्यूम we one से we to और A by V square into D V. इसको आप सोल्व कर लीजिए तो कितना आता है ये देखिए, माइनस ए बाई वी और, अ, लिमिट्स रख देंगे हम V one to V two, ये हो गया। इसको फर्दर सोल्व अगर हम करते हैं तो ये ए बाई वी वन और minus A by V two हो गया। ये देखिए पहले A by V two minus sign है यहाँ पर, इसको हम लिखते हैं तो ये आ गई, यानी ये टर्म आ गई। इतना जो वर्क डन है वो इंटरनल जो मॉलिक्यूल्स के बीच में, अ, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है उसको रिमूव करने के लिए, और क्योंकि वो वर्क डन भी तो यहाँ यूज होगा तो नेट वर्क डन जो पहले हमने ये माना था ये ना होकर के ये उसमें और ऐड कर दीजिए, यानी कि जो नेट वर्क डन अब हमारा हो जाएगा वो हो जाएगा A by V one minus A by V two, यानी कि ये वाला वर्क डन हम उसमें और ऐड कर दिया। This is the net work done in case of real gas. अच्छा, इसमें हम ये P टू we to और पी वन we one इस टर्म की वैल्यू भी निकाल सकते हैं इसी वंडरवाल गैस इक्वेशन को यूज करके।
इस ब्रैकेट को खोल
कैसे को खोल देते हैं, जैसे P V minus P B plus A by V, ये देखिए इसको इस टर्म से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा, और minus A B by V square is equal to R T. थोड़ा सा सिंप्लीफाई करने कोई बहुत मुश्किल नहीं है, थोड़ा मैथमेटिक्स जरूर है क्योंकि हम थ्योरी कर रहे हैं, पूरा, अ, बड़ा जो ऐसे टाइप क्वेश्चन है उसको हम तैयार कर रहे हैं। यहाँ पर ये टर्म जो है A by B square being very small can be neglected, यानी कि मैं जो पॉइंट यहाँ लिख रहा हूँ कि where A by B square can be neglected being very small, तो इस टर्म को जब हम नेग्लेक्ट कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा पी वी, इस टर्म को एक तरफ रख लेते हैं, ये तो हमने नेग्लेक्ट कर ही दिया है, और इधर क्या रह गया आर टी, ये देखो, और ये टर्म उधर चली जाएगी तो प्लस पी बी, और ये टर्म उधर जाएगी राइट साइड में ए बाई वी, और इसको हमने नेग्लेक्ट कर दिया है, ये टर्म आ गई R T plus P B right side में जाने के बाद और माइनस ए बाई वी ये आ गया है। अच्छा, दोनों ही टर्म के लिए जब गैस यहाँ पर थी तो पी वन वी वन कितना होगा, देखिए प्यारे बच्चों, P one V one it is equal to R T one plus P one B B minus A by V one, ये हो गया। और जब ये गैस सिलेंडर बी में गई थी तो उस समय यही वैल्यू यानी कि P two V two it is equal to R T two plus P two B minus A by V two, ये हो गया। तो इन दोनों से अब हम P two V two minus P one V one जो हमारा एम है यहाँ रखने के लिए, क्योंकि ये नेट वर्क डन है रियल गैस के केस में। तो अब देखिए इन दोनों को जब हम सब्ट्रैक्ट करते हैं, ये देखिए P two V two minus P one V one, इस इक्वेशन में से इस इक्वेशन को हमने सब्ट्रैक्ट कर दिया है, तो हमारे पास देखिए क्या आता है, ये आ गया इसमें से कि आर इंटू, अगर हम इसमें माइनस साइन बाहर ले लेते हैं तो minus T one minus T two हो जाएगा। ये देखिए इसमें से ये सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं और यहाँ पर देखिए यहाँ पर हम प्लस बी और ये हो जाएगा P two minus P one, ये देख लीजिए। और फिर यही W, यानी कि ये जो नेट वर्क डन है, put this value of P two V two minus P one V one in this equation, क्योंकि this is the net work done by for the real gases. तो यहाँ पर इन दोनों की वैल्यू ये रखेंगे, इस पूरे के स्थान पर हम यहाँ रख रहे हैं। तो देखिए क्या लिख रहे हैं, ये यहाँ है ही minus R into T one minus T two, ये देखिए ये लिख दिया हमने, प्लस बी इंटू ये देखिए P two minus P one ये लिख दिया है, और यहाँ पहले से ही है minus A by V two और minus A by E V two यहाँ भी है, तो हम इसको क्यों ना डबल ही कर देते हैं, minus two A by V two, ये देखिए क्योंकि minus A by V two minus A by V two, ये दोनों ये देखिए प्लस का है, ए बाई we one यहाँ है, ए बाई we one यहाँ है, तो ये भी हम लिख सकते हैं two A by V one, और वन बाई वी टू की वैल्यू और निकाल लेते हैं। जैसे हम जानते हैं अप्रोक्सीमेटली हम लोग निकाल रहे हैं P one V one is equal to R T one, ये हम जानते हैं। तो यहाँ से आप वन बाई वी वन की वैल्यू कितनी होगी, देखिए वन बाई वी वन, ये वी वन इधर गया है राइट साइड में और आर टी वन हम इधर ले लेते हैं, यानी कि P one by R T one, ये देखिए वन बाई वी वन और आर टी वन ये हो गया। इसी तरीके से हम पी टू वी टू क्या होता है आर टी टू, तो यहाँ पर भी हम वन बाई वी टू की वैल्यू निकाल सकते हैं। ये कितना हो जाएगा, देखिए वन बाई वी टू इधर लेंगे तो ये हो जाएगा P two divide by R T two. Now put the value of one by V one and one by V two in these two equations we write here कि नेट जो वर्क डन हमारे पास आएगा W is equal to minus R into T one minus T two. ये देखिए यहाँ पर भी हम माइनस कॉमन ले रहे हैं तो माइनस हो गया B इंटू ये जो P two minus P one है, माइनस कॉमन लेने से क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा P one minus P two, और ये देखिए minus two A, two A one by V two के स्थान पर हम ये लिख रहे हैं, यानी P two divided by R T two और plus two A one by V one के स्थान पर हम क्या लिख रहे हैं P one by R T one, ये देखिए two A by R T one, ये देखिए, और ऊपर पी वन है ही, देखिए One by V one, two A है, टू ए हमने लिख दिया है, और वन बाई वी वन के स्थान पर क्या लिखा, P one by R T one. अच्छा, फिर एक और प्यारे बच्चों यहाँ हम अप्रोक्सीमेशन लेके चलते हैं। रियल गैसेस के मामले में ये बहुत ही डिफरेंस ज़्यादा नहीं होता है, इसलिए हम इसे अप्रोक्सीमेटली वी टेक, हम एक काम कर रहे हैं यहाँ पर कि T1 और T2 इन दोनों को अप्रोक्सीमेटली बराबर T के बराबर ले लेते हैं, ये ले लेते हैं। फिर ये इक्वेशन हमारी T2, ये देखिए ये लिख दिया है minus B into P one minus P two, ये लिख दिया है, और यहाँ इन T1 T2 इन दोनों को हमने बराबर यानी कि T के बराबर रख दिया है, क्योंकि इनमें कोई बहुत ज़्यादा अंतर लिया नहीं है, तो इन दोनों के जे टी, तो आपको कॉमन आ जाएगा। यहाँ पर क्या चीज़ कॉमन आ रही है देखिए, माइनस हम कॉमन ले रहे हैं two A by R T, ये कॉमन हो गया है यहाँ पर, तो यहाँ क्या रह गया है P one minus P two. ये देखिए यहाँ पर हमने क्या चीज़ कॉमन ली है, two A by R T, तो प्लस ही कर लेते हैं, ये आ गया बराबर two A by R T common लेने से ये क्या हो गया P one minus P two. इसको हम फर्दर स्टडी करते हैं, चलिए देख लेते हैं। इन दोनों में से देखिए P one minus P two common आ रहा है, हम लिखेंगे minus R into T one minus T two और plus two A by R T minus B into P one minus T one minus T two, जो कि फॉल इन टेम्परेचर है, इसे हम डी टी कह रहे हैं, is the fall in temperature of gas. तो फिर ये इस इक्वेशन को हम कैसे लिख पाएंगे, ये देखिए W is equal to minus R into D T, अब देख लीजिए इसके जगह हमने डी टी लिख दिया है, plus two A by R T minus B और इंटू आप कह सकते हैं P one minus P two. ये देखिए ये एक कोई भी एक इक्वेशन दे दी, काफ़ी इक्वेशन बन गई है, मैं नंबर एक ही दे देता हूं। अब यहां पर देखिए अगर हम ये मान के चलें डायरेक्ट ये वर्क डन हम निकाल चुके हैं रियल गैस के लिए, लेकिन अगर हम बात करें कि भाई C V is the molar specific heat, molar specific heat of gas at constant volume, volume को कांस्टेंट रखते हुए, तो प्यारे बच्चों आप जानते हैं कि यही वर्क डन किसके बराबर होता है, वन, वन मोल गैस लिया है, मास लो लिया ना, और इनटू सीवी और टेम्परेचर कितना है dt, ये राइज इन टेम्परेचर है dt, तो एक इक्वेशन ये भी आ गई, यानी कि एक वर्क डन हमने डायरेक्ट निकाल लिया और एक वर्क डन इस लेंथी प्रोसेस के तहत निकाला है, कोई बात नहीं है।
जब लक्ष्य बड़ा होता है तो मेहनत करनी होती है, समझना होता है। तो धीरे धीरे आप इसको देख रहे होंगे, पूरे वीडियो को बार बार देखिए। अब इन दोनों इक्वेशंस को हम इक्वेट कर सकते हैं। On equating equation 1 and 2 we can write that C V into D T, ये तो है ही इधर, इट इज इक्वल टू, यहाँ देखिए minus R into D T plus two A by R T minus B into P one minus P two. ये देखिए प्यारे बच्चों, ये जो आर डी टी है इसको भी हम लेफ्ट साइड में ले लेते हैं और यहाँ आ जाएगा सी वी प्लस आर और डी टी कॉमन हो जाएगा यहाँ पे, क्योंकि ये टर्म जब हम लेफ्ट साइड में लेंगे तो ये प्लस में होगा और ये into D T, and it is equal to two A by R T minus B into P one minus P two. Heat of the gas at constant pressure into D T and it is equal to two A by R T minus B into P one minus P, यानी कि fall in temperature of the gas हम निकाल लेते हैं। सी पी को हम फिर राइट साइड में लेके चलते हैं, वन बाई सी पी, ब्रैकेट को बंद कर देते हैं और देखिए हमारे पास क्या आता है, two A by R T minus B into P one minus P two. प्यारे बच्चों ये है वो इंपॉर्टेंट इक्वेशन, कोई भी इक्वेशन आप दे सकते हैं। This equation give the fall in temperature in Joule's Thomson effect. यहाँ हमारी थ्योरी जो है कुछ नज़दीक पहुंचती है, यानी कि equation 1 gives the fall in temperature of gas in Joule Joule's Thomson effect. ये यहां से प्यारे बच्चों अब आप कंप्लीट स्टडी जो हमने ऑब्जर्वेशंस के दौरान जो ऑब्जर्वेशंस की थी, एक्सपेरिमेंट को जो परफॉर्म किया था, उन सबको एक्सप्लेन कर सकते हो। देखिए स्पेशल केसेस, पहला ही पॉइंट देखिए। अब ये dt क्या है, पहले तो आप समझ लीजिए dt हमने किसके स्थान पर रखा था, dt was equal to T one minus T two. अब बाकी ये तो पॉजिटिव में है और ये प्रेशर इनिशियल हमेशा ही ज़्यादा होता है, जब आप प्रेस करके Porous Plug से तो P1 तो हमेशा P2 से ज़्यादा ही रहेगा, तो ये तो पॉजिटिव रहेगी। अब ये मैटर करता है यहाँ पर, ये A और B डिफरेंट जो गैसेज हैं, वंडरवाल कॉन्स्टेंट्स हैं उनके लिए। तो अब यहाँ से देखिए, अगर if two A by R T is greater than B, मतलब ये वाली वैल्यू इससे बड़ी होगी तो ये राशि भी प्लस हो जाएगी, तब क्या होगा, two A by R T minus B will be positive, ये पॉजिटिव होगी, और जब ये पॉजिटिव होगी तो ये सभी पॉजिटिव हो जाएंगे और हम कहेंगे डी टी इज पॉजिटिव. और प्यारे बच्चों समझ सकते हो, जब डी टी पॉजिटिव है इसका मतलब हुआ T1 जो इनिशियल टेम्परेचर है वो ज़्यादा है, फाइनल टेम्परेचर कम है, तभी तो ये पॉजिटिव आएगी। इसका मतलब क्या होगा, there will be will be cooling effect. यहां क्या होगा, कूलिंग इफेक्ट होगा। चलिए दूसरा केस कर लेते हैं। यहां पर देखिए कि अगर if two A by R T is less than B, मतलब ये इससे कम है, तो फिर तो ये तो नेगेटिव हो जाएगी ना। आप यही तो कहेंगे कि two A by R T minus B is negative, और ये नेगेटिव है, इसका मतलब डी टी नेगेटिव है, डी टी नेगेटिव है। अब यहां से आप खुद ही देख लीजिए, जब डी टी नेगेटिव है, यहां पर नेगेटिव कब होगा, जब टी टू ज्यादा है और टी वन कम है, टी टू ये है, और इसका मतलब है कि टेम्परेचर घटा नहीं है, डिक्रीज नहीं हुआ, बल्कि टेम्परेचर इंक्रीज हुआ है, यानी कि यहां पर कूलिंग इफेक्ट नहीं हुआ, क्या हुआ है, हीटिंग इफेक्ट हुआ है, यानी कि there will be heating effect, ये हीटिंग इफेक्ट हो रहा है। प्यारे बच्चों तीसरा केस भी हम लोग देख लेते हैं। यहां पर देखिए कि if two A by R T is equal to B, कोई जरूरी थोड़ी ना है कि भाई ये इससे ज़्यादा या कमी रहे, ये दोनों बराबर भी तो हो सकते हैं। जब ये दोनों बराबर होंगे तो फिर क्या होगा, two A by R T minus B will be equal to zero, ये तो जीरो हो जाएगा। जब ये फैक्टर जीरो हो जाएगा तो डी टी भी जीरो हो जाएगा। यदि उस केस में हम लोग लिखेंगे कि D T is equal to zero. ये दोनों टर्म्स आप समझ गए हैं, मैं बात इसकी कर लेता हूं। जब डी टी जीरो होगा तो क्या होगा, तो कब होगा, जब दोनों का टेम्परेचर बराबर होगा, जो इनिशियल टेम्परेचर है वही फाइनल टेम्परेचर होगा, यानी कि नाइदर कूलिंग नोर हीटिंग। और इस पर्टिकुलर टेम्परेचर को तो हम क्या कहते हैं, टेम्परेचर ऑफ इन्वर्जन। तो यहां से हम टेम्परेचर ऑफ इन्वर्जन भी निकाल सकते हैं, क्योंकि ये टर्म जो है आप देख रहे हैं कि two A by R T minus B equal to zero, इसका मतलब it is equal to B, और यहां से टी की वैल्यू निकाल सकते हैं। ये दे टी is equal to ये हो जाएगा टू बाई आर बी, इसे ही हम कहते हैं टेम्परेचर ऑफ इन्वर्जन, क्योंकि इस पर्टिकुलर टेम्परेचर पर ना हीटिंग इफेक्ट होता है ना कूलिंग इफेक्ट होता है, या यूं कह सकते हैं Joule's Thomson effect की जो वैल्यू होती है वो जीरो हो जाती है, और इसे क्या कहते हैं, is called temperature of inversion, temperature of inversion. तो प्यारे बच्चों अब हमें पता चल गया ना, अब आपको पूरे को कंक्लूड करना हो तो आप ये कह सकते हैं कि when initial temperature टेम्परेचर ऑफ गैस, ये टेम्परेचर टेम्परेचर ऑफ इन्वर्जन से कम है तो फिर क्या होगा, कूलिंग इफेक्ट, कूलिंग इफेक्ट होगा प्यारे बच्चों। और ये देखिए, अगर initial temperature is greater than temperature of inversion तो फिर हीटिंग इफेक्ट होगा। और ये बात हम देख ही लिए है कि अगर initial temperature temperature of inversion के बराबर होगा तो neither cooling nor heating effect होगी। तो प्यारे बच्चों, आज का लेक्चर थोड़ा तो नहीं कहूँगा, कुछ ज़्यादा ही लेंदी हो गया है। कारण ये था कि हमें एक 5 नंबर का ऐसे टाइप क्वेश्चन तैयार करना था जिसमें Joule's Thomson effect की कंप्लीट स्टडी करनी थी कि Joule's Thomson effect होता क्या है, इसके पूरा Porous Plug जो एक्सपेरिमेंट है उसका हमने प्रोसीजर, ऑब्जर्वेशंस और उसकी थ्योरी को एक्सप्लेन किया, और उसके बाद हमारे पास Joule's Thomson effect की स्टडी हुई। और इसके पर बहुत से क्वेश्चंस आपके यूनिवर्सिटी एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। जिन बच्चों ने इसको पूरा तैयार कर लिया है, समझ लीजिए एक बार वीडियो देखने से उसका 50% सॉल्यूशन हो जाता है। एक बार जब वो लिख के देख लेगा, अपने नोट्स खुद बनाएगा तो 90% के आसपास पहुंच जाता है और एक और स्टडी के दौरान 100% उसकी स्कोरिंग हो जाती है, वीडियो को दो बार देखते ही और अपने नोट्स बनाते हुए। हाँ, कि अगर आप नोट्स बनाने में आपको थोड़ी सी हेजिटेशन हो रही है, हालांकि आपको नोट्स खुद ही बनाने चाहिए, तो फिर आप डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड कर सकते हैं उन नोट्स को भी, और वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे क्योंकि वो बिल्कुल वही हैं जो मैं बोर्ड पर लिख रहा हूँ। इसी फॉर्मेट में आपको लिख करके भी मैं वो प्रोवाइड कर दूंगा कि हमारा लक्ष्य एक ही, आप मैक्सिमम या यूँ कहिए कि 100% स्कोरिंग करें हर आर्टिकल में, हर क्वेश्चन में, हर एग्जाम में, यही लक्ष्य है। और प्यारे बच्चों, ये आर्टिकल, ये वीडियो आपको कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट्स करें, लाइक करें, और अगर अच्छा लग रहा है, कुछ बच्चे नए जुड़े हैं अभी अभी जिन्होंने देखा है, तो वो सब्सक्राइब भी कर ले, क्योंकि आप देख रहे हैं कि ये जो चैनल है ये आपके फिजिक्स के डाउट्स दूर करने में, आपको मोटिवेट करने में, आपकी एग्जामिनेशन प्रिपरेशन में कोई कसर नहीं छोड़ेगा। सभी क्लासेस के, ना सिर्फ तुम्हारी बल्कि तमाम जो क्लासेज हैं ग्रेजुएशन की और स्कूल लेवल्स की, हम उन सब की भी प्रॉब्लम्स डालते हैं और कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये चैनल आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। और इन तमाम एक्टिविटीज़ को आपने कर लिया होगा और मिलते हैं एक और इम्पोर्टेंट आर्टिकल के साथ। तब तक आप सभी विद्यार्थियों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.